क्या शारुक खान की इस बोर्जे पर फ्रांस को मिलेगा डबल तौफा क्या डीडी एजी की स्क्रीनिंग की साथ लॉंच होगा पठान का टीजर यह सब कुछ मैं आपको बताऊंगी लेकिन वेट वीडियो शुरू करने से पहले आपको बस तीन चीज़े करनी है लाइक शेय पठान को लेकर उनके फैंस की बीच काफी जादा क्रेज बढ़ता जा रहा है फैंस को अगर इस समय सबसे जादा किसी बात का इंजिजार है तो वह है शारुक खान की फिर्म पठान का टीजर पहले एक खबर सामने आई थी कि दिवाले के मौके पर पठान का टीजर सामने लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ अब फ्रांस की बीच हर्चल है कि दो नमंबर यानि की शारुक खान की बड़े वाले दिन फिल्म पठान का टीजर जो है वो रिलीस किया जाएगा शारुक खान अगले महीने दो तरीको 57 साल के पूरे हो जाएंगी उनकी जनम दिन पर अक्सर कुछ खास करने की कोशिश तो की ही जाती है चूंकि अगले साल उनकी फिल्म पठान रिलीस होने वाली है ऐसे में मेकर्स के पार शारुक की बड़े को खास बनाने का बहतरीन मौका है पठान का अब तक सिर्फ पोस्टर ही जारी हुआ है और टीजर का लंबे समय से इंतिज हो रहा है तो यह नुमान लगाया जा रहा है कि शारुक की जनम दिन पर ही पठान से लोगों की मुदाकात करवाई जाएगी तो क्या डीडीएजी की साथ दिखेगा पठान का टीजर फिल्म क्रिटिक जोगिंदर टुटेजा ने हाल ही में एक ट्वीट किया है कि जिसके ब मेंबर बेस्ट पार्ट यह है कि बड़े परदे पर आ सकता है क्योंकि एश्ट्राट फिल्म्स की और से चुनिंदा स्क्रीन पर इसी दिन दिलवाले दुननिया ले जाएगी यानि कि डीडील जे दिखाई जाएगी ऐसे में टीजर इसके साथ ही अटाच किया जाएगा वो आई यू रेडी ऐसे में फैंस को यकीन हो गया है कि दो नमंबर को यानि कि शारुख खान की जनम दिन पर ही पठान का टीजर रिलीस किया जाएगा तो आप कितने जादा एक्साइटेड है कि खान के नए टीजर को लेकर हमें नीचे कमेंट्स करकी जरूर बताएं मिलती आपसे बहुत जल अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए बवाए टेक कियर हर तरीके की खबर जाने के लिए सस्क्राइब करें हमारा न्यूजीबर यूटीब चैनल और डाउनलोड करें न्यूजीबर आप